ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको सोमवार के तीन उपाय बता रहा हूँ और सात राशियों की जानकारी दूंगा। इस सोमवार को योग बहुत ही अच्छा है। सोमवार के दिन भगवान शिव की पूजा का बड़ा महत्व होता है। जो व्यक्ति सोमवार के दिन भगवान शिव का अभिषेक करते हैं, भगवान शिव के ये उपाय करते हैं, उन्हें पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होता है। आपकी पुत्र की इच्छा पूरी नहीं हो पा रही है या नौकरी नहीं लग पा रही है, साथ ही सुहागिन महिलाएं भी इस दिन माता पार्वती की पूजा जरूर करें। भगवान शिव की पूजा के साथ साथ में माता पार्वती की पूजा करने से महिलाओं को अटल सौभाग्य प्राप्ति का वरदान प्राप्त होता है। जो महिलाएं इस दिन माता पार्वती की पूजा करती हैं, उनके जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाती हैं। सभी को इस दिन भगवान शिव के ये उपाय जरूर करने चाहिए। सबसे पहला उपाय, गाय के दूध से भगवान शिव का अभिषेक करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव का गाय के दूध से अभिषेक करना है। अभिषेक करने के बाद में जब भगवान शिव का आप अभिषेक कर लें, उसके बाद में भगवान से हाथ जोड़ कर के प्रार्थना करें, भगवान से निवेदन करें कि हे प्रभु, आप हमारी इच्छा पूरी करें। उसके बाद में भगवान को एक बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय लिख करके थोड़े से चावल के साथ में ग्यारह चावल और एक बेलपत्र भगवान शिव को समर्पित कर देंगे। फिर एक धतूरे का फल लेना है, उस पर मूली लपेट करके चंदन लगा करके भगवान को समर्पित कर देना है। उसके बाद खीर का प्रसाद बना करके भगवान को समर्पित करें और भगवान के सामने चौमुखी दीपक जला दें। वहीं बैठ करके सोमवार की कथा का श्रवण करें या ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से भोलेनाथ प्रसन्न हो जाते हैं और मनवांछित फल प्रदान करते हैं। सोमवार के दिन अपनी इच्छा बोल करके मंदिर के मेन दरवाजे पर एक दीपक जला दें। साथ ही सात गुड़ की डली एक बेलपत्र पर रख करके अपनी इच्छा बोल करके भगवान शिव को समर्पित कर दें। महिलाएं माता पार्वती को श्रृंगार अर्पण करें और सिंदूर उसमें से उठा करके ले आएं, वह अपनी मांग में भरें। इस दिन थोड़े से चावल हाथ में लेकर के ओम नमः शिवाय इकतीस बार बोल कर के शिवलिंग पर चढ़ा दें, इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। साथ ही इस दिन कमल पुष्प अगर शिवलिंग पर चढ़ा देते हैं तो मनोकामना पूरी हो जाती है। इस दिन पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके परिक्रमा करनी चाहिए और एक सफ़ेद धागा लेकर के पीपल वृक्ष से लपेट देना चाहिए। धन प्राप्ति के लिए इस दिन थोड़े से चावल और दो गोमती चक्र शिवलिंग पर चढ़ा देने चाहिए और फिर इन गोमती चक्रों को ला करके आप रखें घर में, इससे भरपूर धन की प्राप्ति होगी। इस दिन कई राशियां भी यदि भाग्यशाली हैं, जिनमें से मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, ये राशियां इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।